तो पिछली क्लास में हम लोगों ने vitamin A, D, vitamin E और विटामिन के को पढ़ा था। अभी स्टार्ट करेंगे कि विटामिन बी, विटामिन सी और विटामिन एच, ये तीनों विटामिन जो हैं वो जल में घुलनशील हैं और इस बात को चेक करेंगे कि ये विटामिन के नाम क्या है, फॉर्मूले क्या हैं, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, स्रोत क्या है और लास्ट में इनकी कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है। तो देखो बेटा, फिर पहला नाम है विटामिन बी वन। अभी एक चीज और ध्यान देने वाली बात है, विटामिन बी जो होता है, कई जगह आपने लिखा देखा होगा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का अर्थ होता है कि विटामिन बी एक विटामिन नहीं बल्कि बहुत सारे विटामिन का क्या है, कॉम्बिनेशन है। क्योंकि बहुत सारे विटामिन का एक कॉम्बिनेशन है, हमने इसका नाम रखा है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। तो उस कॉम्प्लेक्स में कौन कौन सा विटामिन होता है, तो मैंने चेक किया, सबसे पहला विटामिन होता है बी वन। बेटा इसका फॉर्मूले का नाम देखा जाए तो होता है थायमिन। फॉर्मूला आपके सामने लिखा है C twelve H eighteen N four O S. अभी बात करेंगे कि इसका सोर्स क्या है। विटामिन बी वन जो है वो कहाँ कहाँ पर प्राप्त होता है। लिखा है दूध में, सोयाबीन में, अंडे में, हरी सब्जियों में और अनाज चावल में। अभी आगे बात करेंगे कि एक रोग होता है बेरी बेरी। बेरी बेरी रोग क्या है बेटा? बेरी बेरी रोग अगर देखा जाए एक प्रकार की कमजोरी है, और मैंने साथ में लिखा भी है कि हमारी मसल्स क्या हो जाती हैं, या तो कंप्लीटली डैमेज हो जाती हैं, खत्म होने लगती हैं, शरीर बिल्कुल दुबला हो जाता है, कमजोर हो जाता है, और या फिर उसने लिखा है पेशीय दुर्बलता या मांसपेशियों में दुर्बलता आ जाती है। इसका मेनली अगर मैं चेक चेक करता हूं तो आप ये ध्यान दीजिए कि व्यक्ति कमजोर हो जाता है पूरी तरह से। आगे लिखता है इसमें साथ कमजोर तो इससे भी पहचाना जा सकता है, किससे? भूख ना लगना। जब व्यक्ति भोजन नहीं करेगा उसकी बॉडी को एनर्जी नहीं मिल पाएगा, जब एनर्जी नहीं मिलेगा तो उसके शरीर में क्या आ जाएगी, कमजोरी, और इसी रोग को हम क्या कहेंगे, बेरी बेरी। आगे लिखता है अगला विटामिन है बी टू, और बी टू का फॉर्मूला होता है riboflavin. Formula C seventeen H twenty N four O six. ध्यान रखना है ये, ये जो है विटामिन का सोर्स है दूध, हरी सब्जियां, केला, टमाटर, पत्ता गोभी, किशमिश और चेरी। इसमें से अच्छे अच्छे फल आए हैं, ठीक है। इसकी कमी से क्या होता है, किलोसिस। किलोसिस क्या रोग होता है बेटा, एक और ध्यान देने वाली बात है, विटामिन बी की कमी से ज्यादातर जो रोग होते हैं वो स्किन पर होते हैं, इसको भी ध्यान रखना। मैं सब पे नहीं कहता, लेकिन ज्यादातर रोग जो स्किन पे होते हैं। तो क्या होता है किलोसिस, कभी-कभी होता है क्या, vitamin B two, B two की कमी हो गई बॉडी में और हमारी स्किन कैसी हो गई, ऑयली, और ऑयली स्किन में क्या होते हैं, कील मुहासे निकलने लगते हैं।
इस रोग को हम क्या बोलते हैं? किलोसिस। अभी आगे मैं पढ़ता हूं, कहता है इसकी कमी से जीभ में भी दाने पड़ जाते हैं, मुंह तथा होंठ के किनारे क्या पड़ने लगती हैं? दरारें पड़ने लगती हैं। ये बी टू की कमी से होता है, विटामिन बी टू की कमी से, जिसको दूर करने के लिए हमें हरी सब्जियां, केला, टमाटर, पत्ता गोभी और किशमिश, चेरी भी खानी चाहिए। आगे लिखता है नेक्स्ट विटामिन है विटामिन बी थ्री। फॉर्मूले को चेक कर रहे हैं, नाम है पेंटोथेनिक अम्ल। पेंटोथेनिक अम्ल का फॉर्मूला क्या होता है? C nine H seventeen O five N. ये फॉर्मूला हो गया। ईस्ट में पाया जाता है। यकृत मतलब लीवर, यकृत का मतलब लीवर ही तो होता है। चावल, जौ और मक्का, तो चावल, जौ, मक्का इन सब चीजों में पाया जाता है। अगर मैं आगे बात करता हूं तो खासकर मैं इस बात को चेक करता हूं कि इस प्रकार के विटामिन के मनुष्यों के लिए कोई जरूरत नहीं है। अगर ये विटामिन जिसका नाम बी थ्री अगर ह्यूमन बॉडी पर कम भी हो जाता है या अभी नहीं भी बचता है तो कोई प्रॉब्लम वाली समस्या नहीं है। लेकिन हाँ, इस विटामिन की कमी पक्षियों पर नहीं होनी चाहिए। तो ज़्यादातर मानव, मानव पर मैं ये नहीं कहता कोई इफेक्ट ही नहीं है, लेकिन अभी तक की रिसर्च में मानव पर कोई खास इफेक्ट नहीं पाया गया है। तो मैं उस बेसिस पे बात करूं तो कि विटामिन बी थ्री केवल किनके लिए जरूरी है? पक्षियों में जरूरी है। क्यों? क्योंकि अगर इसकी कमी हो जाएगी तो इसमें लिख रखा है मैंने पंखों में कैसी वृद्धि होती है? अल्प वृद्धि। और पक्षियों की जो उड़ान होती है वो तो पंखों के पर ही बेस्ड होती है। तो अगर ये कमी आ गया तो फिर पंखों में वृद्धि नहीं होगी और उड़ने के लिए उनके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ध्यान रखना, जो विटामिन बी थ्री है इस पर रिसर्च जारी है, मनुष्य के लिए इस पर कोई खास इफेक्ट नहीं देखे गए हैं, तो इसलिए मैं ज़्यादा इसको क्लियर नहीं करूंगा। आगे चलते हैं। विटामिन बी फाइव फॉर्मूला होता है नियासिन, या इसका एक और नाम है निकोटिनिक अम्ल। फॉर्मूला क्या होता है? C six H five N O two. अब ये कहां कहां पर मिलेगा या विटामिन बी फाइव का सोर्स क्या है मैं चेक करूंगा। अंजीर, मशरूम, मूंगफली, चावल, खमीर, दूध, मछली, इन चीजों में विटामिन बी फाइव पाया जाता है। अभी आगे चेक करते हैं इसकी कमी से रोग कौन-कौन से होते हैं। पेलेग्रा, अब नाम थोड़ा सा अलग टाइप का है, पेलेग्रा को तो आधे लोग जानते ही नहीं पेलेग्रा क्या होता है। लेकिन बेटा देखो सुनो इसको, अगर विटामिन बी फाइव की बॉडी में कमी होगी तो पेलेग्रा नामक रोग होगा। और पेलेग्रा नामक रोग पर होता क्या है कि जब भी आप कभी धूप में जाते हो तो धूप में जाने पर ही आपकी त्वचा लाल पड़ने लगती है और ऐसा लगता है जैसे मोटी परत जमने लगी है, जिसको ऐसा समझ सकते हैं कि धूप में त्वचा जलने लगती है बहुत जल्दी। एक तो धूप में निकलना आपके लिए कठिन रहेगा क्योंकि जलन बहुत महसूस होगी, और दूसरा बेटा जैसे आप ज़्यादा थोड़ा सा धूप में रह लेते हो आपकी स्किन की बाहरी सतह जो है वो पपड़ी बनने लगेगी, मोटी होने लगेगी, सतह जलने लगेगी। और हाँ, ऐसी कंडीशन पे मनुष्यों को काफी समस्याएं फेस करनी पड़ती हैं। तो पेलेग्रा एक रोग समझ गए ना कैसे क्या रहे, मनोभ्रंश, दिमाग भी सही ढंग से काम नहीं करता, पाचन तंत्र भी क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। तो ये सारे के सारे लक्षण होते हैं अगर आपके पास विटामिन बी फाइव की कमी है। अभी चलते हैं विटामिन बी सिक्स क्या करता है। सबसे पहले तो विटामिन बी सिक्स के नाम क्या है, इसका नाम कहते हैं पायरिडीन या पायरिडॉक्सिन के नाम से भी जानते हैं। मैं ये लिख देता हूं पायरिडीन और या पायरिडॉक्सिन, दो में से किसी नाम से आप बोल सकते हो इसको। फॉर्मूला क्या रहने वाला है, C eight H eleven O three N, ये ओ थ्री लिखा हुआ है बेटा। कहता है इसमें से हम इसे प्राप्त कैसे करेंगे, साबुत अनाज से। साबुत अनाज जानते हो क्या होता है, क्या रहता है साबुत अनाज? साबुत अनाज का मतलब है इसके लिए हमें अनाज को पीसकर उसका आटा बनाने की कोई जरूरत नहीं है, आप साबुत अनाज लीजिए उसमें से। आगे कहता है दालें, दाल में भी पाया जाता है। अंडपीतक समझते हो गए, अंडपीतक का मतलब अंडे का पीला भाग और मांस में। अच्छा, ये सारे के सारे जो भी पदार्थ हैं इनका एक ही काम है, साबुत अनाज हो चाहे दालें हो चाहे अंडपीतक हो चाहे मांस हो, ये शरीर में ब्लड को बढ़ाती हैं, खून की कमी को क्या करती हैं, पूरा करती हैं। अच्छा, ये सारे की सारी चीजें खून की कमी को पूरा क्यों करती हैं? देखो साथ में लिखा हुआ है अरक्तता। अरक्तता का मतलब खून बॉडी में ना पाया जाना, ऐसा तो इम्पॉसिबल है। अरक्तता का मतलब होता है खून में खून की कमी, अल्परक्तता भी उसी को कहते हैं कि खून की कमी है। मरोड़ पड़ना या ऐंठन पड़ना, इसकी कमी से कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिला है कि हाथ या पैर अपने आप क्या होने लगते हैं, मुड़ने लगते हैं। तो मरोड़ पड़ना या ऐंठन भी इसका एक लक्षण है। तो ध्यान रखिएगा विटामिन बी सिक्स जो है वो अपने आप बहुत ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि ये खून की कमी को भी पूरा करता है, शरीर में मरोड़ या ऐंठन इस प्रकार की भी प्रॉब्लम को दूर करता है। हाँ, एक चीज मैं लिखना और भूल गया यहाँ पे, आप समझ लेना इस बात को भैया, जगह हो तो लिख लेना, क्या कि अरक्तता या अल्परक्तता को ही एनीमिया भी कहते हैं। खून की कमी को क्या कहा जाता है, एनीमिया। हालांकि मैंने लास्ट में लिख रखा था यहाँ पे एनीमिया, लेकिन यहाँ पे भी ध्यान रखना अपना, रक्त अल्पता या रक्त की कमी को आप एनीमिया के नाम से जानते हैं। अभी नेक्स्ट नंबर पे चलेंगे, अगला पढ़ेंगे विटामिन बी ट्वेल्व। बेटा विटामिन बी ट्वेल्व का नाम होता है साइनोकोबाल्मिन। कभी-कभी ऐसा भी लिखा हुआ है साइनोकोबाल्मिन, यहां पे मैंने कोबाल्मिन लिख दिया है, कहीं-कहीं बुक में आप देखोगे तो कोबाल्मिन लिखा होगा, लेकिन उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फॉर्मूला क्या है, प्रॉब्लम फॉर्मूले से है। क्या फॉर्मूला है, C sixty three H eighty eight O fourteen N fourteen P C O. अभी चेक करेंगे बेटा, इसमें से थोड़ा सा मैं बताऊंगा। सी कार्बन को रिप्रेजेंट करता है, एच हाइड्रोजन को, ओ ऑक्सीजन को, एन नाइट्रोजन को, पी रिप्रेजेंट करता है फॉस्फोरस को। और ये बेटा जो ये सी ओ लिखा है, ये कोबाल्ट एक मेटल आता है, आप जानते होंगे उसको, ये उसको रिप्रेजेंट करता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। कहता है विटामिन बी ट्वेल्व का सोर्स क्या है, कहां से प्राप्त होगा? हम लोगों ने लिख रखा है कि मांस, मछली, दूध, अंडे और यकृत, इन चीजों को खा, खाने से हमारे शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी को क्या किया जा सकता है, पूरा। फिर इसमें से कहता है अगर इसको कमी हो जाएगी विटामिन बी ट्वेल्व की, क्या इफेक्ट पड़ने लगेंगे, तो उसका इफेक्ट चेक करेंगे। साइड इफेक्ट, आरबीसी नाम सुना है ना, श्वेत सॉरी लाल रुधिर कणिकाएं, लाल रुधिर कणिकाओं में से किसकी कमी हो जाती है? एचबी का मतलब है हीमोग्लोबिन। ये ध्यान रखना, जब ब्लड रिपोर्ट होती है बेटा सबसे पहला जो आर्टिकल आता है वो एचबी ही आता है। आप देखोगे एक तरफ एचबी लिखा होगा, दूसरी तरफ कुछ रीडिंग लिखी होगी 13.2 समथिंग ऐसे टाइप में, अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग है रीडिंग आएगी। तो रीडिंग देख के व्यक्ति पता कर लेते हैं है या डॉक्टर पता कर लेते हैं कि इसके अंदर शरीर में रक्त की कितनी कमी है। क्यों? क्योंकि आप भी इस बात को समझ लो, एक बार अगर आपके शरीर में हीमोग्लोबिन अच्छा है, आप रक्त बना भी सकते हैं बहुत अच्छा बॉडी के अंदर। हीमोग्लोबिन अगर अच्छी अमाउंट में है तो खून बनने में, जिसको नहीं कहते खून बनने में भी समय नहीं लगता है। और जो हीमोग्लोबिन कम है तो फिर रक्त के बनने की स्पीड भी कैसी रहेगी, कम रहेगी। तो हीमोग्लोबिन अगर बेटर है तो रक्त की थोड़ी कमी भी है तो कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी चीजों को प्लेटलेट्स वगैरह को ये बढ़ा लेगा। आगे चलते हैं, कहता है कि आरबीसी में अगर हीमोग्लोबिन की कमी आएगी तो प्रॉब्लम क्या होगी? प्रॉब्लम लिखा है हाथ पैर में क्या हो जाएगी, अचेतना, सुन्न पड़ जाते हैं हाथ पैर। अभी आगे लिखा है तथा शून्यता, समझ में भी नहीं आते हैं कि हाथ पैर भी हैं, झंझनाहट, और बेटा क्या होने लगती है, घबराहट। ये सारे के सारे लक्षण हैं खून में आर हीमोग्लोबिन की का है की कमी से। तो खून में हीमोग्लोबिन कम होगा तो इस प्रकार के इफेक्ट देखने को मिलेंगे। इसके बाद बेटा मैं विटामिन बी ट्वेल्व की बात करूं, अगले विटामिन पढ़ूं विटामिन सी विटामिन एच। उसके पहले मैं चाहता हूं कि एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल को यही देखा जाए, फॉलिक एसिड। अब इसको देखेंगे, फॉलिक एसिड के विषय में भी काफी चीजें पूछता है। इसको विटामिन के साथ ही सम्मिलित कर लेते हैं, क्यों, वही है तकरीबन, वैसे ही सिमिलर नेचर है। तो फॉलिक एसिड को चेक करेंगे बेटा। फॉलिक एसिड का formula C nineteen H nineteen N seven O six होता है। मैं अगर चेक, अच्छा अभी एक चीज तुम लोगों के दिमाग में आ गई, सर ये सबका सूत्र का नाम लिखा है, लेकिन इसका नाम नहीं लिखा क्योंकि बेटा इसका नाम ही क्या है, फॉलिक एसिड। तो वहाँ विटामिन बी ट्वेल्व लिखा था तो उसका रासायनिक नाम लिख देते थे, फॉलिक एसिड का रासायनिक नाम खुद फॉलिक एसिड है, तो आप यहाँ भी चाहते तो फॉलिक एसिड लिख लेते, लेकिन क्योंकि मैं लिख चुका था फॉलिक एसिड, छोड़ देते हैं उसको। कहता है मिलता कहाँ, यीस्ट में, डेयरी, डेयरी उत्पाद, इसमें से हाँ डेयरी उत्पाद का मतलब समझते हो, दूध से बनी वस्तुएँ या दूध से बने खाद्य पदार्थ, जिसे पनीर है, दही है, इस प्रकार के पदार्थों का भोजन में लेना चाहिए। हरी सब्जियाँ लेनी चाहिए, संतरा लेना चाहिए। अभी अभी एक हम बात ये समझ रहे हैं, ज्यादातर विटामिन में से हरी सब्जियाँ बीच बीच में रख देता है, दूध से बनी चीजें हर चीज में लेनी है, अंडे और मांस मछली का यूज भी लगभग सभी में करना है। अभी आगे चलेंगे कि फॉलिक एसिड की कमी होगी तो प्रॉब्लम क्या फेस करनी पड़ेगी। कहता है रक्ताल्पता, खून की क्या होती है कमी। तो मैं क्या सोचता हूं, रक्ताल्पता दो जगह पर उत्पन्न हो रही है। यहां पर पहला रक्ताल्पता उत्पन्न हो रही है बेटा विटामिन बी सिक्स पर, और दूसरा रक्ताल्पता कमी उत्पन्न हो रही है फॉलिक एसिड पर। तो जब भी खून की कमी होती है आपको केवल वही दो चीजें खाने के लिए बताई जाती हैं, या तो जिनमें क्या होगा बी सिक्स विटामिन, और या फिर जिसमें से क्या होगा फॉलिक एसिड। तभी खून की कमी कभी होगी व्यक्ति को दो गोलियाँ मिलेंगी, दवाएँ मिलेंगी, देखना उसमें या तो विटामिन बी सिक्स होगा और या फिर हाँ फॉलिक एसिड होगा। दवाओं को पीछे पलट के कभी-कभी देख लिया करो, नहीं खाने से पहले एक बार देख लिया जाता है, उससे क्या होता है ना कि दो चीजें अच्छी हो जाती हैं। एक तो आपको फॉर्मूले का थोड़ा सा नॉलेज हो जाता है कि इसमें विटामिन कौन सा है, और दूसरा आप एक्सपायरी डेट भी देख पाते हो, क्योंकि बेटा दवाएँ एक ऐसी चीज है, आप हर कोई भी खरीद सामान खरीद के लाओगे आप उसका एक्सपायरी डेट तुरंत चेक कर लोगे। लेकिन मैंने ज्यादातर देखा जब आदमी दवाएँ खरीदने जाता है उसको नहीं चेक करता। रीजन है क्योंकि खुद वो परेशान है, और परेशान व्यक्ति कुछ भी नहीं देखता, बस वो पूछता है कि दवा कितने की है, बताया कि पचास रुपए की दवा दिया, तुरंत खा लिया उसको। कहे आप परेशान हो उस समय, और परेशान व्यक्ति सारी चीजें नहीं देखता, तो एक बार पीछे पलट के देखेंगे उसको, जो भी मिलेगा तो दो चीजें खून की कमी में आएँगी। तो बेटा विटामिन के ये फॉर्म हो गए, अभी विटामिन सी और विटामिन एच बचता है, तो आप एक काम कर सकते हैं, इसको नोट करें, फिर विटामिन सी और विटामिन एच को भी पढ़ते हैं। विटामिन सी की, विटामिन सी फॉर्मूले का नाम पूछता है तो एस्कॉर्बिक एसिड, बहुत ध्यान रखना, इसका फॉर्मूला विटामिन सी का कई बार पूछा गया है। और इस बात से भी ध्यान रखना, क्या किस बात से ध्यान रखना कि विटामिन सी ज्यादातर खट्टे पदार्थों में मिलता है, और जब खट्टे पदार्थों में मिलता है, खट्टे पदार्थों में क्या पाया जाता है? अम्ल। इसके फॉर्मूले का भी नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। तो इस बात को विशेष ध्यान रखना है, एस्कॉर्बिक अम्ल क्योंकि खट्टे पदार्थों में पाया जाता है vitamin C. Formula C six H eight O six. अभी बात करेंगे कि बात क्या करेंगे, स्रोत में से तो खट्टे पदार्थ मैंने पहले ही बता रखे हैं। कहता है खट्टे पदार्थ जैसे नींबू, संतरा, अंगूर, मौसमी, आंवला, टमाटर, अमरूद आदि। अभी कोई कोई व्यक्ति पूछेगा, कहेगा सर जी ने आदि तो गलत लिखा है, अमरूद तो खट्टा ही नहीं होता। नहीं, इसमें तो किसी भी प्रकार का एसिड नहीं मिलता और हो सकता है इनसे भूल हो गई हो। बेटा भूल नहीं हुई है हमसे, देखो ध्यान दो, किसी भी पदार्थ का पीएच मान सात होता है तब वो उदासीन होता है। किसी भी ऑब्जेक्ट का पीएच मान अगर सात से आगे बढ़ रहा है, किधर की ओर, आठ नौ, तो क्षारीय नेचर बढ़ता है। और जब सात से कम आता है, छह पांच चार तीन, इधर कौन सा नेचर बढ़ता है, अम्लीय। अब हम तुमको एक बात बताएं, हमारे मुंह के अंदर का पीएच मान जो होता है वो 5.5 टू 5.6 होता है। हालांकि कभी-कभी 5.5, कभी-कभी 5.6 भी, ऐसा एक बिल्कुल कांस्टेंट नहीं रहने वाला है। खट्टे पदार्थ खा लोगे थोड़ी देर के लिए पीएच वैल्यू और घट जाएगी मुंह की। तो हुआ क्या, हम अपने अगर मुंह के पीएच मान को देखें 5.5, ये खुद अम्लीय है, क्योंकि ये खुद अम्लीय है। अभी ध्यान दो, अगर हम किसी ऐसे पदार्थ को खाएं जिसका पीएच मान 6 है, तो उससे ज्यादा अम्लीय तो हमारा मुंह है। खाद्य पदार्थ का पीएच मान 6, इसका मतलब ये भी अम्लीय है, मैं इसको भी मानता हूं अम्लीय है, लेकिन उससे ज्यादा अम्लीय हमारा मुख है। तो क्योंकि हमारा मुंह उससे भी ज्यादा अम्लीय है, हमें 6 पीएच मान वाला खाद्य पदार्थ स्वाद में खट्टा नहीं लगे। तुमको बताएं, पीएच मान 5.5 वाला भी अगर कोई फल खा लेते हो आप, आपको वो भी खट्टा नहीं लगेगा। पीएच मान 5 वाला कोई पदार्थ खा लेते हो, आपको वो भी खट्टा नहीं लगेगा। पीएच मान 4.5 इधर की, जब और कम में आ जाओगे तो ये हमको हल्का सा खट्टा महसूस होने लगेगा। तो ध्यान रखने का है कि जितना मुंह का पीएच मान है, इसके थोड़ा बहुत आगे पीछे पदार्थ हमको खट्टे नहीं लगते हैं। जब हमारे मुंह के पीएच मान और खाद्य पदार्थ के पीएच मान में काफी डिफरेंस हो जाता है। अब जैसे पीएच मान 2 वाला कोई ऑब्जेक्ट या खाना आपको दिया जाएगा, वो आपको बहुत खट्टा लगेगा, क्यों? मुंह का पीएच मान 5.5, ऑब्जेक्ट का 2, तो डिफरेंस ज्यादा है ना, ये आपको ज्यादा खट्टा लगेगा। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा कि बहुत सारे पदार्थ खट्टे होने के बावजूद भी हमें स्वाद में खट्टे नहीं लगते हैं, एसिड होने के बावजूद भी स्वाद में खट्टे नहीं लगते, because of उसका एक ही रीजन है, हमारे मुंह का पीएच मान तो उस पदार्थ के पीएच मान से भी कैसा होगा, कम या उसके बराबर रेंज में, इसलिए वो पदार्थ हमको खट्टा नहीं लगता। जैसे सेब मैलिक एसिड होता है, आप पूछता है खट्टा होता है, तो हम लोग स्वाद में देखेंगे नॉर्मली कहेंगे खट्टा तो हमें दिखे नहीं, क्यों? क्योंकि उसका पीएच मान हमारे मुख्य पीएच मान के या तो लगभग बराबर होगा या इससे थोड़ा सा ज्यादा होगा, तो वो पदार्थ हमें खट्टा लगने वाला नहीं है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे रेंज को। बाकी ये केवल आपके लिए इंफॉर्मेशन थी कि कभी-कभी दिमाग में आ जाता है कि इसके विषय में क्या हम लोग समझें, अमरूद के विषय में वो अलग था। कहता है इसकी कमी से कौन सा रोग उत्पन्न हो जाता है? स्कर्वी। अच्छा, स्कर्वी, स्कर्वी रोग में से क्या कहता है? मसूड़ों में सूजन आ जाती है। कहता है रक्तस्राव कभी-कभी दांतों के बीच में से क्या है, खून निकलने लगता है, तो विटामिन सी की कमी है। कहता है दांतों का शिथिलन, दांत भी शिथिल होने लगते हैं, डिके होने लगते हैं। कभी-कभी देखते होगे आप लोग एक चीज को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है क्या, कि मनुष्य का दांत अपने आप टूटना स्टार्ट कर देता है छोटे-छोटे टुकड़ों में। अपने आप का मतलब हम ज्यादा भारी काम उससे नहीं लेते हैं, ज्यादा कठोर कार्य नहीं लेते हैं, फिर भी दांत अपने आप छोटे-छोटे हिस्सों में टूटने लगता है, तो वो प्रॉब्लम भी आती है। अभी आगे कहता है नस का फटना, ये भी प्रॉब्लम आती है। आगे एक और लिखा है घावों का अल्प भराव, मतलब कभी हम लोगों को चोट लग जाए और वैसे तो घाव नॉर्मली स्पीड में दवा कराते हैं, तेजी से भरते हैं, लेकिन अगर घाव नॉर्मल स्पीड से भी धीमे भर रहे हैं या जल्दी से भर ही नहीं रहे, एक चोट लगी घाव भरा ही नहीं कई महीने तक, हम समझ गए कि हमारे बॉडी में किसकी कमी हो सकती है, विटामिन सी। ये भी ध्यान रखो, हमारे घाव जल्दी से नहीं भर रहे हैं, ये कंफर्म नहीं है कि विटामिन सी की, की ही कमी है, हो सकता है इसके अन्य रीजन भी हो सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि घाव नहीं भर रहा तो हम तुरंत जानेंगे नहीं विटामिन सी की कमी है, बेटा उसके अदर रीजन भी हो सकते हैं, उनके कारण भी घाव में अल्प भराव होता है। तो ऐसा सोच सकते हैं कि हो सकता है विटामिन सी की कमी हो, लेकिन यह कहना गलत रहेगा कि नहीं विटामिन सी की ही कमी है। यह तब पता चलेगा जब आप विटामिन के लिए कोई रिपोर्ट करवाओगे और उसमें से विटामिन सी की कमी आएगी। हालाँकि आपको इंफॉर्मेशन के लिए बता दें, विटामिन की जो रिपोर्ट होती है, ब्लड रिपोर्ट वगैरह, काफी महँगी पड़ती है वो। नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं विटामिन एच। विटामिन एच का फॉर्मूला बायोटिन। सूत्र में से अगर फॉर्मूले को मैं पढ़ना स्टार्ट करूं, C ten H sixteen O three N two S, ये फॉर्मूला हो गया। खमीर में, अंडे की जर्दी में, अंडे का पीला भाग छोड़ के जो बचा भाग सफेद, उस पर मूंगफली में और चॉकलेट में बेटा ये पदार्थ पाया जाता है विटामिन एच। कहता है इससे प्रॉब्लम क्या आती है अगर विटामिन एच की कमी हो जाए बॉडी में, तो बालों का गिरना, त्वचा शोध, त्वचा में रूखापन आने लगता है, त्वचा जो स्किन होती है वो धीरे धीरे निकलने लगती है। कहता है विलंबित वृद्धि, और नॉर्मल एज के साथ जितनी वृद्धि होनी चाहिए मनुष्य में उससे थोड़ी सी कैसी होती है, कम, तो वृद्धि में भी विलंब आने लगता है। ये इफेक्ट हो सकते हैं किसके, विटामिन एच की कमी के। तो बेटा ये तो विटामिन का इंफॉर्मेशन हो गया। अभी विटामिन के इंफॉर्मेशन को पढ़ने के बाद हम लोग एक और चीज को पढ़ेंगे जिसका नाम है न्यूक्लिक अम्ल या न्यूक्लिक एसिड भी जिसको कहते हैं। तो बेटा न्यूक्लिक अम्ल में हेडिंग डालता हूं, अच्छा, न्यूक्लिक अम्ल में परेशान होने वाली बात भी नहीं है। हम यहां से स्टार्ट करते हैं। देखो, आपने जनरली दो प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल पढ़ रखे हैं, पहला डीएनए और दूसरा आरएनए। अब क्योंकि हमारे पास आर्टिकल है तो हम डायरेक्ट डीएनए और आरएनए थोड़ी पढ़ाएंगे। हम तो सबसे पहले चेक करेंगे कि न्यूक्लिक अम्ल होता क्या है, फिर इस बात को चेक करेंगे कि न्यूक्लिक अम्ल मेनली कितने भागों में डिवाइडेड है, तब नंबर आएगा डीएनए आरएनए। फिर इसको पढ़ेंगे कि ये डीएनए आरएनए किन प्रकार के केमिकल से मिलकर बने होते हैं, और फिर लास्ट में डीएनए और आरएनए का हमारी ह्यूमन बॉडी पर यूज क्या है। तो आरएनए से ज्यादा यूज हमारी ह्यूमन बॉडी पर किसका है? डीएनए का। लेकिन फिलहाल उसके यूज बताएं, इसके पहले हम पढ़ेंगे कि न्यूक्लिक अम्ल, सॉरी थोड़ा सा इसको सही कर लेना, ये न्यूक्लिक अम्ल है। अब कोई पूछता है न्यूक्लिक अम्ल होता क्या है, देखो हम क्या बताते हैं। यह carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus युक्त वह जटिल कार्बनिक यौगिक, कार्बनिक वह जटिल कार्बनिक यौगिक है जो, ऐसा इसको थोड़ा सा अच्छा करते हैं, वे जटिल कार्बनिक यौगिक हैं जो कोशिकाओं, जो कोशिकाओं के केंद्रक में पाए जाते हैं, केंद्रक में पाए जाते हैं। तो बेटा इसको पहले सबसे पहले पढ़ते हैं। देखो सुनो, इसमें से कुछ चीजें ऐसी हो सकती हैं क्योंकि अगर बायो नहीं लिया तो शायद थोड़ा सा कठिन लगे, तो मैं उस चीज को क्लियर कर देता हूं। लिखा है, एक तो अगर कोई हमसे पूछेगा न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक अम्ल या न्यूक्लिक एसिड, हम बताएंगे या इस न्यूक्लिक एसिड में कौन कौन से केमिकल पाए जाते हैं, एटम पाए जाते, एलिमेंट पाए जाते हैं, sorry, carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine युक्त वे जटिल कार्बनिक यौगिक हैं जो कोशिकाओं के कहां पाए जाते हैं? केंद्रक। वैसे तुमको एक चीज बताएं, तुमने एटम पढ़ा है, परमाणु?
परमाणु में भी एक न्यूक्लियस होता था, केंद्रक होता था। परमाणु के केंद्रक को क्या कहते थे? न्यूक्लियस। नहीं, और इसमें भी तो लिखा है न्यूक्लिक अम्ल। इसका मतलब मैं ये एक क्या सोचता हूं बात, न्यूक्लिक एसिड भी केंद्रक में पाया जाएगा, सेंटर में पाया जाएगा, लेकिन किसके सेंटर में पाया जाएगा? तो ध्यान दो इसको, हमारी बॉडी जो है वो छोटे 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 सेल्स से मिलकर बनी है। बहुत सारे छोटे छोटे सेल्स, इतने छोटे छोटे सेल्स शायद मैं देख भी नहीं सकता। अगर एक सिंगल सेल हमको दिखाया जाए अभी दिखता भी नहीं हम लोगों का। इतने छोटे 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 पार्टिकल से सेल से मिलकर बना है। अगर मैं मान लेता हूं हमारी बॉडी का ये सेल है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं ये एक सेल है, तो बेटा इस सेल का बीच वाला भाग तो यही है ना, इस सेल के बीच वाले भाग को कहते हैं केंद्रक, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं न्यूक्लियस। इस न्यूक्लियस में एक प्रकार का एसिड पाया जाता है। उस न्यूक्लियस में पाए जाने वाले एसिड को ही हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लिक एसिड या न्यूक्लिक अम्ल। अच्छा, अभी थोड़ा सा इसको कहेंगे कोशिकाओं के केंद्र, केंद्र को ही तो न्यूक्लियस कहते हैं। हिंदी में लिख दिया तो केंद्र, अंग्रेजी में लिख दिया तो न्यूक्लियस। तो फिर ध्यान रखना है हमारी बॉडी पूरी है वो छोटे छोटे काय से मिलकर बने हैं, सेल से मिलकर बनी है, और छोटे छोटे सेल से मिलकर बनी है, तो इन प्रत्येक सेल्स का अपना एक क्या होता है, केंद्रक। तो उस केंद्रक में कोई एक प्रकार का क्या मिलता है, एसिड। और उस केंद्रक में जो एसिड मिलता है, उस न्यूक्लियस में जो एसिड मिलता है, हमने उसका नाम क्या रखा है, न्यूक्लिक अम्ल। नाम से ही रिप्रेजेंट है। अगर आप समझना चाहोगे आसानी से समझ जाओगे कि इसका नाम न्यूक्लिक एसिड क्यों पड़ा। तो मैं इसलिए बता दूं, ये भी एक लिख दें, क्योंकि ये एसिड ज्यादातर, ये भी देखो दो एक चीज और इसमें से मैं ऐड कर दूं, क्या क्या सभी न्यूक्लियस न्यूक्लिक अम्ल कोशिकाओं के केंद्र पर ही पाए जाते हैं? तो बेटा इसका आंसर है जरूरी नहीं है। कुछ ऐसे भी न्यूक्लिक एसिड हैं जो केंद्रक पर पाए नहीं जाते। वो कहां पाए जाते हैं? पाए सेल पर ही जाते हैं, लेकिन केंद्रक से बाहर, केंद्रक को छोड़कर उससे बाहर पाए जाते हैं। तो ये बात सोचना गलत है कि सारे के सारे न्यूक्लिक एसिड केंद्रक पर ही पाए जाते हैं। तो इसके लिए मैं एक लाइन देखो पढ़ के सुना दूं। अधिकांश न्यूक्लिक अम्ल कोशिकाओं के कहां पाए जाते हैं? केंद्रक में। परंतु कुछ न्यूक्लिक अम्ल ऐसे भी हैं जो कोशिका कोशिकाओं के केंद्रक पर नहीं पाए, और लेकिन अधिकांश पाए जाते हैं। तो यार एक काम कर लेते हैं, इसको मिटाते हैं चित्र को, और एक बात ये बताते हैं, क्योंकि अधिकांश जो न्यूक्लिक अम्ल हैं ये केंद्रक के कहां पाए जाते हैं? कोशिकाओं में। यही कारण है कि इनका नाम हम लोगों ने क्या रखा, न्यूक्लिक अम्ल। तो यहां बताएंगे जो कोशिकाओं के केंद्रक में पाए जाते हैं, लिखेंगे कोशिकाओं के केंद्रक में पाए जाने के कारण जाने के कारण हम इन्हें न्यूक्लिक अम्ल के नाम से जानते हैं। तो इस बात को विशेष ध्यान रखना है कि इसको न्यूक्लिक एसिड क्यों कहा गया। हम जब भी कभी नंबर आएगा इसको बताओगे, क्योंकि ये कोशिका के न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। हम ऐसे एसिड्स को क्या बोलते हैं? Nucleic acid. अभी एक और चीज है कि न्यूक्लिक एसिड हमारी बॉडी पर करता क्या है, तो इसको भी लिखते हैं। न्यूक्लिक अम्ल हमारे आनुवांशिक सूचनाओं को एक पीढ़ी से से दूसरी पीढ़ी पीढ़ी तक ले जाते हैं। एक पीढ़ी से दूसरी, तो ये हमारे अनुवांशिक गुणों को या अनुवांशिक सूचनाओं को एक पीढ़ी से दूसरे, तो किसी माँ से उसके बच्चे पर, उससे उसके बच्चे पर गुणों का ये क्या करते हैं, ट्रांसफर करते रहते हैं लगातार। तो ये इनका कार्य है। अभी एक और चीज पढ़ेंगे कि न्यूक्लिक एसिड हमारे यहाँ कितने प्रकार के पाए जाते हैं। तो बेटा न्यूक्लिक एसिड पाए जाते होंगे कई प्रकार के, लेकिन हमको मात्र कितने प्रकार के पढ़ने हैं, दो प्रकार के। पहला डीएनए और दूसरा आरएनए। तो इस बात को भी बेटा लिख के पहले दिखाएं, क्या दिखाएं कि एक अलग लाइन में न्यूक्लिक अम्लों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। और बेटा ये दो भाग पूछता भी बहुत ज़्यादा है। पहला भाग डी एन ए, इसको ऐसे भी लिख सकते हो डी एन ए। इसमें से ये भी पूछता है कि डी एन ए का पूरा नाम क्या है, तो भैया उसको भी लिखते हैं डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। हाँ, सब लोगों के लिए एक इंफॉर्मेशन क्या कि कहीं कहीं बुक में यहाँ डी ऑक्सी राइबोस भी लिखा होगा, उससे परेशान नहीं होना है। सेम चीज है तो मैं इच्छा तो हम लिख दें यहाँ भैया, लेकिन टेंशन मत लेना कल के दिन। कभी किताब में देखो और फिर कह दो कि या तो ये समझो कि किताब में गलत प्रिंट हो गया होगा, या ये समझो कि सर जी ने गलत लिख दिया है। तो ये दोनों चीजें अपने दिमाग से निकाल देना। आप राइबो भी लिख सकते हो और राइबोस भी लिख सकते हो, उससे आप परेशान ना रहें। तो ये पहला डीएनए हो गया। अदर नंबर में मैं चेक करता हूं दूसरा क्या होता है, आरएनए। इसको कैसे लिख सकते हैं, एक तो लिख सकते हैं आर एन ए। अब पूछेगा इसका पूरा नाम, तो बेटा इसका भी पूरा नाम एग्जाम में आता है, कई बार आया है, राइबो न्यूक्लिक एसिड, या एसिड को तो अम्ल भी बोल सकते हैं ना, तो एसिड को अम्ल भी बोल सकते थे। तो बेटा इतने प्रकार से दो प्रकार के न्यूक्लिक एसिड होता है, एक डीएनए और एक आरएनए। तो एक काम करते हैं, इनको फिर पढ़ते हैं, इनको नोट कर लें, फिर बाकी जो इनके विषय में इंफॉर्मेशन है कि आखिर ये डीएनए और आरएनए किन किन केमिकल से मिलकर बनते हैं, इसको पढ़ते हैं नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि इनके फिगर भी बेटा बनाने पड़ेंगे तो थोड़ा सा आर्टिकल बड़ा रहेगा। तो हाँ, फिगर थोड़े से होंगे फॉर्मूले पर, तो इसको कल रखेंगे फिर।